दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपका भाई का चैनल स्टंप विद PARASAR में एक और बढ़िया वीडियो के साथ। तो देखिए kkr vs RCB की मैच जब भी होती है तो तभी थोड़ा सा हवा गर्म होने लगती है। बहुत बढ़िया बढ़िया प्लेयर्स बहुत अच्छा अच्छा परफॉर्मेंस देते हैं और बढ़िया तरीके से केकेआर और RCB कौन अच्छा है, कौन जीतेगा, इसके ऊपर तो थोड़ा सा मारपीट लगी रहता है। देखिए, पिछले टाइम जब RCB ईडन गार्डन्स गई थी तो केकेआर बहुत बढ़िया तरीके से खेला और जीता था मैच को। और अब RCB के बारे, क्योंकि RCB भी चाहेगी जो अपने होम में चिन्नास्वामी में जब खेल हो रही है तो RCB उस मैच को जीते, बढ़िया तरीके से मुंह तोड़ जवाब दे। तो देखिए क्या RCB उस मैच को जीत सकता है या नहीं, आप तो कमेंट करो और मैं बढ़िया तरीके से इस वीडियो में आपको एनालिसिस करके दिखाऊंगा और कौन-कौन टीम जीत सकती है, क्या प्रोबेबल एक्साई होगी, फुल मैच की डिटेल्स और क्या वेदर रिपोर्ट रहेगी, कितना रन होगी, किसको पहले बल्लेबाजी करना चाहिए, इसके ऊपर फुल डिटेल्स आपको दूंगा। तो जरूर से अंत तक बने रहना, दोस्तों के साथ शेयर करना, फुल आप भी देखना, बढ़िया तरीके से एंजॉय करना, लाइक करना और ज़रूर से आपका वैल्यूएबल कमेंट मेरे साथ या आपके भाई के साथ ज़रूर से शेयर करना। तो देखिए, जो रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की प्रोबेबल एक्साई हो सकती है वो है विराट कोहली एज अ कैप्टन, हम देख ही रहे हैं, कंटिन्यू आ रहे हैं, फैफ डुप्लेसी और Prabodh Desai, Mahipal Lomror, Glenn Maxwell, Shahbaz Ahmed, David Willey, Wanindu Hasaranga, Dinesh Karthik, Harshal Patel और मोहम्मद सिराज। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा इंपैक्ट प्लेयर के हिसाब से हम अगर देखें तो अनुज रावत की यूज़ हो सकती है या पार्नल की यूज़ हो सकती है, इसकी गारंटी नहीं है। और हम अगर बात करें, बहुत सारे जो, अ, लोग हैं, आप कह सकते हो जो RCB फैंस है, वो कह रहे हैं कि जॉश हेजलवुड की कमबैक कब होगी। तो देखिए जॉश हेजलवुड एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है और लेकिन उनकी जो इंजरी है, उनकी जो चोट है, उसको लेकर थोड़ा सा ऑस्ट्रेलियन जो टीम है वो भी कॉन्शियस है। तो इसीलिए देखिए थोड़ा सा पॉजिटिवली तो अच्छे तरीके से कमबैक कर रही है, लेकिन कुछ रूल्स है, कुछ रेगुलेशंस है और प्रॉपरली फुल फिट ना होने के बावजूद वो बढ़िया तरीके से मैदान में आ नहीं पा रहा, अच्छा तरीके से अटेंड कर नहीं पा रहा। अभी भी गारंटी नहीं है कि 2023 की सेशन वो खेलेंगे या नहीं। ऑस्ट्रेलियन बोर्ड से बढ़िया तरीके से टिक आने के बाद ही वो अच्छा तरीके से जो आईपीएल की बाकी शेड्यूल से उसमें ज्वाइन कर पाएगी। तो इसके लिए अभी भी आप जो फैंस है उसको बहुत बढ़िया तरीके से वेट करना पड़ेगा, क्योंकि जॉश हेजलवुड के ऊपर अभी भी 100% न्यूज़ नहीं आ रहा है कि इस साल आईपीएल में वो खेलेंगे या नहीं। तो देखिए हम अगर बात करें तो अच्छा एक टीम है, यही टीम रखना चाहिए क्योंकि कंटिन्यू अच्छे तरीके से फल मिल रहा है और बॉलिंग अगर अच्छे तरीके से हो, क्योंकि चिन्नास्वामी बॉलिंग करना थोड़ा सा कठिन है, अगर अच्छा तरीके से कर पाए तो ज़रूर से एक अच्छा टोटल करने के बाद बहुत अच्छा तरीके से मैच को जीता जा सकता है। लेकिन हम अगर केकेआर की बात करें तो रिंकू सिंह, जेसन रॉय, इन दोनों प्लेयर बहुत बढ़िया इंपैक्ट खेल सकती है। Nitish Rana as a captain, Andre Russell, Sunil Narine, David Wiese बहुत अच्छा प्लेयर है, Narayan Jagadeesan as wicket keeper, Umesh Yadav, अ, वरुण चक्रवर्ती, सुयश शर्मा और खेजरोलिया बहुत बढ़िया प्लेयर है। देखिए खेजरोलिया के ऊपर थोड़ा सा देखना पड़ेगा, उनकी जगह अगर और किसी को खिलाया जाए तो, क्योंकि देखिए चिन्नास्वामी की मैदान है, उतना एक्सपीरियंस बॉलर है नहीं, थोड़ा सा मार पड़ सकती है क्योंकि बढ़िया बढ़िया बैट्समैन RCB के खेमे में है। लेकिन जेसन रॉय भी बहुत अच्छा एक बल्लेबाज है। देखिए RCB के बॉलर्स को थोड़ा सा जेसन जेसन रॉय को रोकने के लिए देखना होगा। अगर ओपनिंग में आके जेसन रॉय अच्छा तरीके से एक अच्छा ही नॉक खेल दे तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है RCB के लिए। बहुत बढ़िया तरीके से रिंकू सिंह है, शार्दुल ठाकुर है तो थोड़ा सा देखना पड़ेगा कौन कैसे खेलते हैं। थोड़ा सा शार्दुल ठाकुर की एक इंजरी भी हुई थी, उसके ऊपर भी थोड़ा सा एक न्यूज़ आई या नहीं आई, उसके ऊपर भी देखना पड़ेगा कि क्या खेलते हैं या नहीं। तो देखिए मेन जो बात है, Rinku Singh, Andre Russell Andre Russell Chinnaswamy तो ये तो बहुत बढ़िया मार मारे हैं, बहुत अच्छा रिकॉर्ड्स भी है। तो अंद्रे रसल आप कह सकते हो जेसन रॉय अच्छा स्ट्राइकर है और उसके साथ रिंकू सिंह, नीतीश राणा, इन चारों जो मेन बैट्समैन है उनको थोड़ा सा रोकना होगा, नहीं तो केकेआर बहुत बढ़िया तरीके से इस गेम में बने रहेगी। हम अगर बात करें तो स्कोर कट क्या हो सकती है या जो पिच क्या हो सकती है, देखिए 195 की टोटल आराम से आप देख सकते हो, एवरेज स्कोर आप कह सकते हो। 190 का जो रन है वो तो मिनिमम बनाना पड़ेगा। और हम अगर बात करें बैटिंग फ्रेंडली पिच होगी, छोटा सा मैदान है तो ज़रूर से रन होगी। और वहाँ पे आप कह सकते हो कि अब वेदर को लेके थोड़ा सा एक बैड अपडेट है कि थोड़ा सा लाइट रेन आप देख सकते हो या थोड़ा सा ओवरकास्ट या क्लाउडी वेदर हो सकती है। देखिए वेदर की बात कंटिन्यू किया नहीं जा सकता, लेकिन जो वेदर फोरकास्ट किया गया है तो थोड़ा सा आप कह सकते हो रेन आप थोड़ा सा खेल की माज आप देख सकते हो। और हम अगर बात करें तो यहाँ पे थोड़ा सा एक अच्छा तरीके से बैटिंग फ्रेंडली विकेट होगी, अच्छा तरीके से अगर रेन ना हो तो चेस करना या पहले बल्लेबाजी करना दोनों ही सुइटेबल रहेगी, लेकिन बढ़िया तरीके से बॉलर्स को यहाँ पे एग्जाम देना पड़ेगा। अच्छा तरीके से अगर जिस टीम बॉलिंग कर लिए तो बढ़िया तरीके से वो जीत जाएगी मैच को। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा सा बॉलिंग के ऊपर निर्भर रहना पड़ेगा, क्योंकि 200 रन तो यू हो सकता है या अगर बढ़िया तरीके से खेल चले तो अच्छा तरीके से रन यहाँ पे हो सकता है। तो इसके ऊपर आपका क्या राय है ज़रूर से बताना। और मेरा अगर प्रिडिक्शन मानो तो मुझे जो लग रहा है कि RCB इस मैच को बढ़िया तरीके से जीत सकता है। RCB की परसेंटेज थोड़ा सा ज़्यादा है जीतने की। केकेआर की फैंस को मैं कभी भी नहीं हर्ट करना चाह रहा, क्योंकि देखिए केकेआर की जो फैंस है अच्छे तरीके से मैं जानता हूँ कि टीम में तो पोटेंशियलिटी है, लेकिन बॉलिंग अटैक जो खेजरोलिया की बॉलिंग है, हम अगर बात करें स्पिनर्स तो अच्छे तरीके से है, लेकिन फास्ट बॉलर की अटैक में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि ईडन गार्डन्स में जितना अच्छा स्पिन की सहारा आपको मिली चिन्ना स्वामी में उतना सहारा नहीं मिलेगी, क्योंकि छोटा ग्राउंड है, स्पिनर्स के लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसके ऊपर आपका क्या राय है ज़रूर से बताना। मैं बढ़िया तरीके से ऐसा अपडेट दे दिया और ऐसा ही कंटिन्यू अपडेट्स के लिए और प्रीव्यू रिव्यू मैच की बातें के लिए ज़रूर से अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, थोड़ा सा सपोर्ट करना और मैं कंटिन्यू आपको ऐसा ही कंटेंट देता रहूँगा। Thank you.